मानव सरीर की सरचना जितनी अद्भूद है उतनी ही जटिल भी है या एक ऐसा विषय बन गया है जिस पस सदियों से सोध होते ही आये हैं और भविस में सोध होते ही रहेंगे आज इस वीडियो में हमारे सरी से जुड़े कुछ ऐसे रहस्य के बारे में बताएंगे जिनको सुलजा पाना विज्ञान के समर्श से भी बाहर है और इन सभी रहस्यों का जवाब सायदी विज्ञान सही तरह से दे पाएगा तो आये जानते हैं कि क्या है वे चीजे जो नीद में अचानक जटके आना दोस्तों कोई नई बात नहीं कि हम सभी को कभी ना कभी अचानक नीद में जटके आते हैं जब कभी भी हम गहरी नीद में सोते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि मानों कोई हमें किसी उचाय से गिरा रहा हो या फिर हम खुदी उसी जगल से जहां हमारा दिमाख सोने और जागने की प्रक्रिया के दोरान होने वाले बदलाओं को अच्छे से परक नहीं पाता है। और साइद ही इसी वज़े से ओ अच्छे से काम नहीं कर पाता और उस दोरान हमारा सरीर जटका ले लेता है और निट तूट जाती है। फिलाल दोस्तों एस सब किवल मानने वाली बात है जिनका कोई ठोज सबुद विज्ञान के पास नहीं है। दूसरा नीद में सपने आना हमारे लिए एक आम बात है और इसका कारण डूड़ना हमने जायज नहीं समझा। दोस्तों जरा विचार कीजिए कि क्या जानरों को भी हमारी तरह सपने आते होंगे या फिर हम इंसानी एकलोते ऐसे जीव हैं जो सपने देखते हैं। इस बात को और मजूद मनाता है हमारा अजीब अजीब से सपने देखना और हर बार नएने सपने देखना और सच मानिये दोस्तों सपने के दौरान हमें इस्तिती का भी भान नहीं रहता है और हमें लगता है कि सपना नहीं हकीकत में ही जी रहे हैं। दोस्तो इसको लेकर सोथकरताओं का कहना है कि हमारा सपना देखना हो ना हो पिर्थवी की चुमकी सक्ती से संबंदित है जिसकी वज़ा से हमारी उर्जा पर प्रभाव पड़ता है और इसके जवाब में हमें सपने आते हैं पर दोस्तो अभी भी इस बात पर काफी सोथकरना बागी है, कई लोगों का कहना है कि सपने हमारी इच्छाओं और चाहत को दरसाते हैं जहां हम अपने दिमाग में बनाई हुए दुनिया से संबंदित चीजों को महसूस करते हैं और जिस चीज का हम ज़्यादा ख्याल करते हैं वही चीजें हमारे सपने में एक हकीकत बनकर सामने आ जाती हैं पर दोस्तों ये कोई ऐसा कारण नहीं है जो विज्ञान पे आधारित हो तीसरा हमारी उंगलियों के निसान दोस्तों ये भी हैरान कर देने वाली बात है कि हमारी उंगलियों के निसान खुदी हमारी पैचान करा देते हैं और इनका अनोखा होना और हर एक से अलग होना भी काफी चोका देने वाली बात है आज के समय में हर इंसान की उंगलियों के निसान के द्वारा हम उस इंसान के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं पर दोस्तों आखिर क्या वज़े है कि हम इंसानों की उंगलियों के निसान हर एक से अलग होते हैं और ये आखिर आते कहां से हैं वैसे तो दोस्तों विज्ञानिकों ने इसके उपर भी रिसर्च की है पर कोई पक्का सबुत इकठा नहीं कर पाए हैं जो इस बात को सिध कर सके ए भी एक अजीब सी बात है कि चाहे जुड़वा बच्चे ही क्यों ना हो उन सबी के उंगलियों की निसान अलग-अलग ही होत अजय को दोस्तों की बात है